दोस्तों बात करें तो ये है infinix की तरफ से आने वाला पहला 5G phone. अभी तक देखा जाए तो infinix के अभी तक के जितने भी फोन्स आए थे सबके सब 4G हुआ करते थे, लेकिन अब लग रहा है जो infinix है यहाँ पे 5G की रेस में कूदने वाला है और यहाँ पे इन्होंने अपना पहला 5G phone निकाला है। तो वीडियो में चेक करेंगे कि एग्जैक्टली 5G phone कैसा है, ये फोन किन लोगों के लिए, किन लोगों के लिए नहीं है, किन लोगों को इस फोन को लेना चाहिए, सब कुछ बात करेंगे। तो वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आ रहा है, इंटरेस्टिंग लग रहा है, वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। सबसे पहली चीज जो फोन की कीमत यहाँ पे रखी गई है वो रखी गई है बीस हजार रुपए, nineteen nine nine zero eight one twenty eight वाला सिंगल रैम स्टोरेज का ही वर्जन देखने को मिल रहा है। लेकिन बात यहाँ पे ये कि बीस हजार रुपए के नीचे आपको एक सबसे ज्यादा जो पावरफुल फोन होता है वो यहाँ देखने को मिल रहा है, क्योंकि बात की जाए इसमें Dimensity 900 है, ऑब्वियसली सिक्स एन एम की टेक्नोलॉजी पे बेस्ड है, जिसमें आपको माली का G sixty eight G P U देखने को मिलता है, यानी कि काफी पावरफुल प्रोसेसर देखने को मिल रहा है जिसकी जो Performance है वो काफी अच्छी देखने को मिलेगी। तो ये एक चीज है जो यहाँ पे इस पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट पे दी जा रही है जिसमें आपको अच्छी Performance है। लेकिन वहीं बात करें यहाँ पे रैम स्टोरेज को जो यूज किया जा रहा है वो यूज किया जा रहा है L P D D R five और U F S three point one storage, जो कि इस फोन को यहाँ पे काफी ज्यादा पावरफुल बना देती है। ये इस चीज की काफी ज्यादा अच्छी चीज हो जाती है, यानी कि फास्ट रैम फास्ट स्टोरेज मिलेगी तो फोन के अंदर आपको ज्यादा बेटर Performance भी देखने को मिलेगी। यानी कि Performance के मामले में बीस हजार रुपए की कैटेगरी में आप इसे नंबर वन फोन कह सकते हैं। सबसे अच्छी Performance यहाँ पे अराउंड ट्वेंटी थाउजेंड कैटेगरी में आपको देखने को मिल रही है और बीस हजार में U F S three point one storage हमने देखी नहीं। इवन मैं आपको इतना बता सकता हूँ, Dimensity 900 920 वाले जितने भी दूसरे फोन्स आते हैं सब में U F S two point one, two point two आती है और यू एफ एस स्टोरेज आपको भी मालूम है कि जो महंगे प्रीमियम फोन्स आते हैं फ्लैगशिप लेवल के, उसका एक फीचर है। हालांकि बात की जाए तो यहाँ पे डेडिकेटेड माइक्रो एसडी कार्ड का भी स्लॉट दे रखा है, इसके अंदर माइक्रो एसडी कार्ड स्लॉट में मेमोरी इंक्रीज कर सकते हैं, तो एक्सपेंडेबल स्टोरेज की यहाँ पे काफी अच्छी चीज कर रखी है। इसी के साथ ही बात करें तो Performance काफी ज्यादा अच्छी है, वो सब तो ठीक है, लेकिन यहाँ पे कनेक्टिविटी भी काफी अच्छी रखी गई है, क्योंकि बात की जाए तो कनेक्टिविटी में यहाँ पे थर्टीन 5G Bands को रखा गया है और देखा तो ये लोग जियो के साथ भी ये टेस्टिंग कर रहे हैं, जिसके अंदर जियो अपने इस डिवाइस को लेके यहाँ पे 5G कंपैटिबिलिटी टेस्ट कर रही है। तो डेफिनेटली लग रहा है कि इसके अंदर सारे पॉपुलर बैंड्स है, पूरे मिड बैंड स्पेक्ट्रम को कवर कर रहा है, एन सेवेंटी एट का भी सपोर्ट है, तो डेफिनेटली इसकी 5G कनेक्टिविटी काफी अच्छी होने वाली है और डुअल सिम 5G को यहाँ पे सपोर्ट मिलता है। लेकिन इसके साथ कनेक्टिविटी में खास बात यह कि यहाँ पे वाईफाई 6 का सपोर्ट है। हालांकि वाईफाई 6 के राउटर जनरली मिलते नहीं है, लेकिन इस पर्टिकुलर रेंज में वाईफाई 6 जो आपको देखने को मिल रहा है वो यहाँ पे कुछ बेटर चीजें लेकर आता है। तो ये एक चीज हो जाती है। तो देखा तो कनेक्टिविटी के मामले में बात करें या फिर Performance वाले सेक्टर में बात करें, प्राइस पॉइंट के हिसाब से वहां पे काफी अच्छा जाने की कोशिश की गई है इधर। इसी के साथ ही एक और जो यहाँ पे काम किया गया वो काम किया गया इसकी बैटरी को लेके। बैटरी डाली गई है फाइव थाउजेंड एम एच की और थर्टी थ्री वॉट की चार्जिंग को ये सपोर्ट करता है, यानी कि लगभग जो पांच हजार एम एच की बैटरी है एक ठीक ठाक यहाँ पे अच्छे तरीके से चल सकती है, एक दिन से ज्यादा यहाँ पे आप निकाल सकते हैं। और थर्टी थ्री वॉट की चार्जिंग से अगर हम बात करें अराउंड सत्तर मिनट तक का टाइम लगता है फोन को जीरो टू हंड्रेड परसेंट जाने के लिए। लेकिन ये एक चीज है, नीचे टाइप सी पोर्ट से आप इसे चार्ज करते हैं। और हाँ, क्या मैंने आपको बताया कि इस फोन में हेडफोन जैक भी है, हालांकि आपको इसमें कोई स्टीरियो स्पीकर देखने को नहीं मिलता, सिर्फ जो नीचे स्पीकर है वही यहाँ पे काम में आता है और उसी से जो ऑडियो आता है वो यहाँ पे सुनाई देता है आपको। तो ये एक चीज है यहाँ पे। इसी के साथ ही बात करें तो फोन में कैमरास में भी एक इंटरेस्टिंग काम है। देखो यहाँ पे जनरली मोबाइल फोन में अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस दिया जाता है, लेकिन टेलीफोटो जूम लेंस दिया नहीं आता। यहाँ पे इन्होंने क्या किया कि 48 मेगापिक्सल का मेन कैमरा दिया जो कि सैमसंग का इमेज सेंसर है। इसके साथ ही 13 मेगापिक्सल का दूसरा कैमरा वो अल्ट्रा वाइड नहीं है, वो एक टू एक्स टेलीफोटो जूम लेंस है और दो मेगापिक्सल का एक डेप्थ सेंसर डाला है। अब कुल मिला के बात है कि इसका यूज करके आप जो टेलीफोटो जूम लेंस वाली इमेजेस है वो ले सकते हैं। और जनरली इस पर्टिकुलर प्राइस पॉइंट पे जो यहाँ पे आपको फोन देखने को मिलते हैं उनमें आपको कोई भी यहाँ पे टू एक्स का टेलीफोटो जूम लेंस देखने को नहीं मिलता है। ये एक चीज है। इसके साथ ही मतलब टेलीफोटो जूम लेंस दिया वो एक अच्छी चीज है, उसका यूज आप पोर्ट्रेट फोटोग्राफी में कर सकते हैं, कुछ कुछ पोर्ट्रेट ले सकते हैं। लेकिन अगर हम बात करें पीछे के तीनों ही रियर कैमरास के मामले में तो देखो मेन कैमरा से इमेजेस आ जाती हैं, मैं कहूंगा कि सही इमेजेस आ रही है डे लाइट के अंदर, लेकिन फिर भी यहाँ पे और इंप्रूवमेंट हो सकता था इमेज प्रोसेसिंग के अंदर, ये एक चीज लगी। इसके साथ ही अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस यहाँ मिसिंग है, लेकिन टू एक्स जो फोटो लेते हैं ना तो जूम लेके थोड़ा बहुत यहाँ पे शेक वगैरह हो जाता है तो हल्की सी ब्लर आ जाती है, थोड़ी सी सॉफ्ट इमेजेस देखने को मिलती है, तो ये एक चीज है। लेकिन ऑल एंड ऑल एक एक्सेप्टेबल कैमरा है, लेकिन मेरी नजर में अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस होता और इमेज प्रोसेसिंग अगर बेटर होती तो वो एक ज्यादा अच्छी चीज होती। सेल्फी की क्वालिटी यहाँ पे ठीक है, जिसके अंदर आपको 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा देखने को मिल रहा है यहाँ पे पंच होल के अंदर। इसी के साथ ही बात करें ओवरऑल डिजाइन की तो डिजाइन आप लोग खुद बता सकते हो, ऑब्वियसली ब्लैक कलर के डिजाइन में आता है, काफी ज्यादा डार्क कलर है और यहाँ पे थोड़ा सा एक यूनिक डिजाइन इन्होंने देने की कोशिश करी गई है। हालांकि इसका एक वीगन लेदर वाला भी डिजाइन देखने को मिल रहा है, लेकिन हालांकि बात यह कि डिजाइन इंटरेस्टिंग है, फिंगरप्रिंट मैग्नेट इसे कह सकते हैं, लेकिन कुछ लोगों को थोड़ा सा डार्क और थोड़ा सा इंटरेस्टिंग लग सकता है। स्पेशली कैमरा हम जो रहता है ना वो थोड़ा सा इन्होंने निकाला है, लेकिन उसको स्मूथ रखने की कोशिश की गई है। हालांकि पीछे का जो डिजाइन है वो पूरा पॉलीकार्बोनेट बैक का है। अब आपको इस फोन का डिजाइन किसकी याद दिलाते हैं बात आप मुझे नीचे कमेंट में बताना बिल्कुल भी मत भूलना, आप लोगों को पता है ना। लेकिन देखा तो डिजाइन इसका एवरेज या नॉर्मल से ही मेरे को लगा, थोड़ा और बेटर हो सकता था। इसके साथ ही बैक जो है वो पूरा प्लास्टिक का बना है, फ्रेम भी प्लास्टिक की है, तो यहाँ पे प्रोटेक्ट करने के लिए स्पेशल जो कवर केस होता है वो दिया गया, जिसमें आपको 5G का जो टेक्सचर होता है, जो पीछे ब्रांडिंग जैसी चीज होती है, वो यहाँ पे आपको देखने मिलती है। इसके साथ ही साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर है फोन में, वो अच्छे तरीके से काम करता है, तो वो एक चीज है। सामने डिस्प्ले के बारे में बात करें, जो प्रोटेक्शन दी गई है वो दी गई है एनईजी क्लास की। डिस्प्ले बात की जाए तो 6.78 इंच का डिस्प्ले, बड़ा डिस्प्ले देखने को मिलता है। ये L T P S L C D display देखने को मिलता है, ये अच्छी चीज है।
120 हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट को सपोर्ट करता है और 240 हर्ट्ज का टच रिस्पॉन्स है, अप टू 5 मिनट्स की पीक ब्राइटनेस को सपोर्ट करता है। हालांकि बात की जाए तो डिस्प्ले की ब्राइटनेस मुझे थोड़ी सी लो लगी, कलर्स वगैरह काफी सही है, कलर सही तरीके से आ जाते हैं, एलसीडी डिस्प्ले के हिसाब से ठीक ठाक लगा, लेकिन ब्राइटनेस थोड़ी सी और ज्यादा हो सकती थी ये मेरे ओपिनियन में। इसके साथ ही बड़ी स्क्रीन पर अगर आपको गेम खेलना है तो 120 और 240 टच रिस्पॉन्स का काम अच्छे से है, क्योंकि यहाँ पे चिपसेट वाला जो काम है वो यहाँ पे काफी अच्छे तरीके से किया गया। ऊपर से यहाँ पे आपको जो वेपर चेंबर कूलिंग होती है, हीट पाइप होती है, हीटिंग कम करने के लिए, तो वो दी गई है। तो कुल मिला के बात करें यहाँ पे जो फोकस रखा गया है वो रखा गया थोड़ा गेमिंग साइड की तरफ, इसलिए शायद लोग हाई रिफ्रेश रेट के ऊपर मूव कर रहे हैं। लेकिन मेरे ओपिनियन में अगर एमोलेड स्क्रीन देते तो वो एक बेटर चीज होती है, उस पर विजिबिलिटी काफी अच्छी रहती है और सनलाइट विजिबिलिटी भी बेटर रहती है। यहाँ पे ब्राइटनेस थोड़ी सी कम हो गई। इसके साथ ही बात करें तो यहाँ पे एक छोटी सी कमी एक और लगी, यहाँ पे वाइड वन एल वन का सपोर्ट नहीं है। अब उम्मीद करते हैं लोग अपडेट वगैरह से वाइड वन एल वन दे तो बेटर चीज होगी, लेकिन इसके साथ ही यहाँ पे उन्होंने जितने भी सेंसर्स होते हैं वो यहाँ पे दिए, तो वहां पे कुछ अच्छा काम किया है। अब बात करते हैं इस फोन के सॉफ्टवेयर के बारे में, जो कि है यहाँ पे XOS, जो कि बेस्ड है एंड्रॉइड 11 के साथ। देखो XOS software के बारे में बात करें तो फीचर्स काफी ज्यादा डाल के रखते हैं और काफी सारी चीजें ऐड कर देते हैं फोन के अंदर, यानी कि कुछ यूनिक चीजें भी रहती है, कुछ फीचर्स वगैरह भी रहते हैं जो कभी देखने में अच्छे लगते हैं। कई बार आप picture in picture mode use कर सकते हैं, वीडियो या तक की यूट्यूब वीडियो को भी बैकग्राउंड के अंदर चला सकते हैं। और देखा तो सॉफ्टवेयर में कस्टमाइजेशन ऑफ फीचर्स काफी ज्यादा दे रखते हैं, जो कि बुरी बात नहीं, एक अच्छी चीज है, लेकिन मेरे हिसाब से थोड़ा सा भी थोड़ा सिंप्लीफाई करने की जरूरत है। इसके साथ ही एड्स वगैरह की सिचुएशन तो यहाँ कंट्रोल हुई है, लेकिन यहाँ पे अभी भी ब्लोटवेयर थोड़े ज्यादा है। अगर ये लोग अपने यूआई को थोड़ा और क्लीन कर दे, थोड़ा सा स्ट्रिप डाउन कर दे, ब्लोटवेयर कम कर दे, काफी अच्छी चीज होगी। हालांकि यूआई देखा है तो स्मूथली परफॉर्म करता है, काफी अच्छे तरीके से चलता है, लेकिन अब देखना है कि यहाँ पे अपडेट्स अगर ये लोग प्रोवाइड करें, यूआई को अगर थोड़ा क्लीन करें, थोड़े ब्लोटवेयर्स कम करें, वो एक अच्छी चीज रहेगी। हालांकि बात यह कि यहाँ पे जो फीचर्स होते हैं लोगों को काफी ज्यादा पसंद आते हैं। कुछ लोग जो infinix का फोन लिटरली यूज करते हैं, मैंने उनको पूछा ना तो उनका कहना था कि थंडर बैक या फिर काफी सारे दूसरे फीचर्स होते हैं, उनका ये जो लोग यूज है वो डे टू डे टास्क के अंदर करते हैं, यानी कि रोजाना इसका यूज करते हैं। तो मतलब फीचर्स वगैरह सही दिया है, यूआई को थोड़ा सा स्ट्रिप क्लीन कर दे, थोड़ा सिंप्लीफाई कर दे, वो एक बेटर चीज होगी और अपडेट पे यहाँ पे फोकस करना चाहिए। लेकिन फिलहाल के तौर पे ये एक कहानी पूरे फोन की। अब मैं बात करने वाला हूँ इसके प्रोज कॉन्स के बारे में। देखो प्रोज के बारे में बात करें, डेफिनेटली इसका प्रोसेसर, यहाँ पे जो आपको यूएफएस स्टोरेज और LPDDR5 RAM मिल रही है वो, ये सब इसके प्रोज में आ जाता है। यहाँ तक की बात करें इसका जो मेन कैमरा में 2x लेंस दे रखा है उसे भी यहाँ पे मैं प्रोज में गिन सकता हूँ। और यहाँ तक कि इसके अंदर जो बैटरी है उसको भी, वाईफाई 6 को भी और 13 5G Bands को, ये सब इसके प्रोज के अंदर आ जाते हैं। तो ये कुछ चीजों में काफी अच्छा काम किया है। कॉन्स में बात करें, डिस्प्ले मेरे हिसाब से एमोलेड होता तो बेटर चीज होती, और अगर वाइड वन एल वन का सर्टिफिकेशन होता वो। इसके साथ ही बात करें तो रियर कैमरा में इंप्रूवमेंट हो सकता, अल्ट्रा वाइड एंगल लेंस डाला जा सकता था, वो एक चीज मेरे को यहाँ लगी। और इसके साथ ही बात किया तो XOS software सही है, लेकिन अब इसको थोड़ा सा और ब्लोटवेयर फ्री बनाने की जरूरत है मेरे ओपिनियन में। ये कुछ होते हैं इसके कॉन्स। ओवरऑल वर्डिक्ट के बारे में बात करें, देखो बीस हजार रुपए।
के अंदर अगर आपको काफी पावरफुल फोन चाहिए, गेम्स वगैरह ही खेलने और उसके अंदर 5G कंपैटिबिलिटी अच्छी हो, एक काफी सॉलिड प्रोडक्ट बनाए, खास तौर पे UFS 3.1 स्टोरेज और LPDDR5 जो रैम का जो कॉम्बो ये लोग 20,000 के अंदर ला रहे हैं, वो वाईफाई 6 13 5G बैंड, अगर ये आपकी प्रायोरिटी है तो ये फोन आपके लिए हो सकता है। लेकिन बात यह है तो क्या 20,000 रुपए के हिसाब से वर्थ है कि नहीं? देखो कुछ चीजों में तो वर्थ है, लेकिन कुछ चीजों में इंप्रूवमेंट हो सकता था, तो ये एक चीज रहती है। अगर आपकी रिक्वायरमेंट ये फिल करता है तो आपके लिए बिल्कुल वर्थ है। इसके साथ एक इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे ये कि यहाँ पे इन्होंने फ्लिपकार्ट का भी एक स्मार्ट अपग्रेड प्रोग्राम रखा है, जिसके अंदर आप एक फोन को ले सकते हो और फिर बाद में फोन को आप किसी और फोन पे अपग्रेड करते हैं फ्लिपकार्ट से लेके, तो आपको काफी अच्छी वैल्यू मिल जाती है। तो उस केस में भी ये एक चीज आपको देखने को मिल रही है जिसके अंदर ये फोन यहाँ पे आता है। तो ओवरऑल बात की जाए तो ये है आपको infinix का zero 5G। कुछ समय तक इस फोन को यहाँ पे मैंने यूज किया, मैंने आपको इसके प्रोस कॉन्स बाकी सब चीजें बताई है। कुछ चीजों में वाकई में infinix ने काफी अच्छा काम किया है। अगर बाकी सारी चीजें भी अगर लोग सुधार लेना, मैं बोल रहा हूँ बहुत अच्छा कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं कि infinix वाले फ्यूचर में अच्छे फोन्स निकालें और अगर अच्छा काम करते रहे तो डेफिनेटली ये लोग आगे चल के काफी बड़ा एक और ब्रांड बन सकते हैं इंडिया के अंदर। आप लोग का इस बारे में क्या ओपिनियन है, बात नीचे कमेंट बताना ना भूलना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो। थैंक यू वीडियो देखने के लिए। मैं आपसे नेक्स्ट वन में। Good bye.